Hello everyone, welcome back to Shape Up Your Life. हमारे अराउंड हम ऐसे बहुत से लोगों को देखते हैं जिनका ऑरा हमें काफ़ी अट्रैक्ट करता है और ज़्यादा जान पहचान ना होने पर भी हमारा मन उनके पास रहने और उनसे बात करने की कोशिश करता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि कुछ लोग smart पर्सनैलिटी के मालिक होते हैं, लेकिन कुछ लोग उतने smart नहीं भी होते। क्यों? क्योंकि कुछ लोगों पे तो खैर कुदरत भी मेहरबान रहती है और उनके जीन्स में ही smartness होने की वजह से उन्हें smart बनने के लिए ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ती। एक बहुत ही ऑब्वियस सी चीज़ है कि हर पर्सन की पर्सनैलिटी डिफरेंट होती है और हमारे रेगुलर एक्शंस हमारी नेचर बन जाते हैं। यानी कि एक इंसान रेगुलरली जैसा काम करता है, जैसा बिहेव करता है, वही उसकी पर्सनैलिटी बन जाती है। आई थिंक आप मेरा पॉइंट समझ गए होंगे। फ्रीक्वेंटली जैसी चीज़ें हम करते हैं उसी से डिफाइन होता है कि हम smart हैं या नहीं। तो चलिए कुछ पॉइंट्स के थ्रू इसे डिस्कस करते हैं ताकि चीज़ें और भी ज़्यादा क्लियर हो जाएं, क्योंकि ये जानना बहुत ज़रूरी है कि smart लोगों की ऐसी कौन सी habits हैं जो उन्हें smart बनाती हैं। So the first point is think before you talk. इस सेंटेंस के साथ ही एक बहुत पुरानी कहावत याद आ जाती है, पहले तोलो और फिर बोलो। कितना सही कहा है किसी ने। और सच में smart लोगों के smart होने का मेन रीज़न है सोच के बात करना, क्योंकि बिना सोचे जल्दी में बस मुंह खोल देने से हमारा थॉट प्रोसेस इनेबल नहीं हो पाता और इसी वजह से बिना क्वालिटी वर्ड्स का यूज़ किए हम बस कुछ भी बोल देते हैं। और जब हम ऐसे ही कुछ भी बोल देते हैं तो उस बात का इफ़ेक्ट होने के चांसेस भी ज़्यादा नहीं होते। smart पीपल सिर्फ बात नहीं करते, वो बात करने के लिए एक स्टाइल को कैरी करते हैं। इसीलिए वो बात करने से पहले सोचने में लगने वाला वक्त लेने से घबराते नहीं, चाहे कितने ही लोग उनके जवाब की वेट क्यों ना कर रहे हों। इसीलिए हम सभी को बोलने से पहले सोचने की प्रैक्टिस ज़रूर कर लेनी चाहिए। तो क्यों ना अपने मुंह की बजाय अपने माइंड को लीड करने दिया जाए। Second point is art of listening. सुनना एक कला है जो हर किसी के पास नहीं होती। आप कभी अपने अराउंड ही कुछ लोगों को नोटिस कीजिएगा, ज़्यादा बोलने वाले लोग ज़्यादा सुनने वाले लोगों की तुलना में हमेशा ही कम इंटेलिजेंट होते हैं। वो हमेशा दूसरों की बात को बीच में ही काट के अपनी बात बोलने की जल्दी में रहते हैं। जो कम सुनेगा वो ऑब्जर्व भी कम करेगा और कुछ नया सीखने के मामले में भी पीछे रह जाएगा। लेकिन जिनको हर वक्त कुछ नया सीखने की चाह रहती है वो टिकट परचेज करके मोटिवेशनल स्पीकर्स को सुनने तक जाते हैं। smart लोग दूसरों की कहे और अनकहे शब्दों को सुनने के लिए खुद को ट्रेन करते हैं। जब हम ज़्यादा सुनते हैं तो चीज़ों को ज़्यादा बेटर अंडरस्टैंड करते हैं और किसी भी सिचुएशन को हैंडल करने, किसी भी बात का कंक्लूजन निकालने में ज़्यादा कैपेबल हो जाते हैं, यानी अपने वर्ड्स और एक्शंस में एक्यूरेसी ला पाते हैं। Third point is good observant.
Smart लोगों का इंटरेस्ट बोलने से ज़्यादा इन्वायरमेंट और लोगों को ऑब्जर्व करने में रहता है। चुपचाप ऑब्जर्व करने की प्रैक्टिस हमें इतना smart बना देती है कि कुछ ही सेकंड्स में सामने वाले के वर्ड्स और एक्शंस के थ्रू हम उनकी पर्सनैलिटी को बखूबी जान जाते हैं। और ये चीज़ smart लोगों को अच्छे बिजनेस और फैमिली रिलेशन बनाने में काफ़ी हेल्प करती है। Fourth point is addiction of learning. रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहना और ख़ुद को अपडेट रखने की कोशिश करते रहना किसी भी पर्सन के smart बनने के लिए काफ़ी है। मुझे सब पता है, मैं सब जानता हूँ, मुझे मत समझाओ, एक क्लोज माइंड का साइन है। एक बात हमेशा याद रखिएगा, जो लोग कहते हैं कि वो सब जानते हैं उसका सीधा सीधा मतलब है कि वो कुछ भी नहीं जानते, क्योंकि इंटेलिजेंट और smart लोग ऐसे वर्ड्स का इस्तेमाल कभी नहीं करते, बल्कि वो हमेशा कुछ नया जानने के लिए, नया सीखने के लिए एक्साइटेड रहते हैं। हम कैसे सीखेंगे जब हम ये सोचेंगे कि दुनिया हमारे ही अराउंड घूमती है, जब हम ये सोचेंगे कि दुनिया में बस उतना ही है जितना हम जानते हैं। खुद को चेक कीजिए, कहीं आप भी तो ऐसा नहीं सोचते। Next point is self awareness. Smart लोग खुद के बारे में बहुत अच्छे से अवेयर होते हैं। वो सिर्फ अपनी खूबियों को ही नहीं बल्कि अपनी खामियों को भी बहुत अच्छे से पहचानते हैं, अपनी स्ट्रेंथ, अपने इंटरेस्ट और अपनी लिमिटेशंस को समझते हैं। खुद के प्रति अवेयर हो जाएं तभी खुद के एक्शंस में चेंजेस लाए जा सकते हैं और बिना चेंजेस लाए ग्रोथ इम्पॉसिबल है। smart लोग किसी के प्रति अपना ओपिनियन बनाने से पहले चीज़ों को ठीक से एनालाइज करते हैं। हर कोई हर किसी चीज़ में परफेक्ट नहीं हो सकता, लेकिन smart लोगों की अंडरस्टैंडिंग उन्हें खुद को और दूसरों को अंडरस्टैंड करने में हेल्प करती है। Take responsibilities for yourself. मैं खुश हूँ तो उसकी वजह मैं, और उदास हूँ तो उसकी वजह भी मैं खुद ही हूँ। ऐसा सोचने वाले लोग ज़िंदा दिली के साथ जीते हैं और हमारी लाइफ में जो भी कुछ हो रहा है उसके लिए हम खुद ही रिस्पॉन्सिबल हैं। ये ख्याल सिर्फ smart माइंड में ही आ सकता है। हमें पता होना चाहिए कि ज़िंदगी में जो कुछ हम चाहते हैं वो तभी होगा जब हम उस पर काम करेंगे। लाइफ में कुछ भी बड़ा और अच्छा बाय द चांस नहीं होता। smart लोग अपने फेलियर्स के लिए किसी और को ब्लेम नहीं करते। ब्लेम गेम खेलने का काम कॉमन लोगों का होता है। smart पर्सन ये जानते हैं कि मेरी लाइफ में जो भी नहीं है उसका रीज़न मेरी खुद की ही लापरवाही है। हमारी लाइफ में जो कुछ भी होगा उसके लिए खुद को ही रिस्पॉन्सिबल मानना ईजी नहीं, क्योंकि उसके लिए करेज होना चाहिए। हमारी प्रॉब्लम्स को फिक्स करने के लिए अगर हम बैठ के दूसरों का वेट करेंगे तो वो प्रॉब्लम्स हमेशा प्रॉब्लम्स ही रह जाएंगी। smart लोग प्रॉब्लम्स को नहीं, उनके सॉल्यूशंस को डिस्कस करते हैं और चार्ज लेते हैं अपनी लाइफ में सक्सेस या फेलियर दोनों का। Next point is welcome challenges.
लाइफ में नई प्रॉब्लम्स मीन्स नए चैलेंजेस। smart लोग हर नए चैलेंज को एक लेसन की तरह ही लेते हैं, क्योंकि उनको पता है कि प्रॉब्लम को एक फाइटर की तरह फेस करने से उनकी कैपेसिटी और पोटेंशियल दोनों मैक्सिमाइज होंगे। ज़िंदगी की हर प्रॉब्लम हमारी smartness को चेक करती है। हर प्रॉब्लम पे रोते रहने वाले लोगों की लाइफ से प्रॉब्लम्स कभी आउट ही नहीं होती। प्रॉब्लम्स भी लाइफ का एक पार्ट है और ये एक या दो बार नहीं, जब तक जीवन है तब तक आती ही रहेंगी। और इन प्रॉब्लम्स को करेज के साथ फेस करते करते हम और भी ज़्यादा एक्टिव और स्ट्रॉन्ग होते जाएंगे। मुश्किल रास्तों पर चलने वाले ही बड़ी बड़ी मंजिलें हासिल कर पाते हैं और smart माइंड ये जानता है कि ग्रोथ कभी भी कंफर्ट जोन में रहकर नहीं मिलती। Last point is practice humour. Smart लोग वो होते हैं जिनके पास नेचुरली सेंस ऑफ ह्यूमर ना भी हो, लेकिन वो अपने अंदर ह्यूमर डेवलप करने के लिए एफर्ट ज़रूर लगाते हैं। कुछ देर के लिए हम अपनी लाइफ में चल रही प्रॉब्लम्स को भूल जाते हैं जब हम किसी ऐसे पर्सन के साथ कुछ वक्त बिता लेते हैं जिसकी पर्सनैलिटी से हमेशा हंसी और खुशी झलकती हो। हर वक्त रोते रहने वाले लोगों के पास पाँच मिनट भी खड़े रहना आपको अच्छा फील नहीं करवाता और कहीं ना कहीं आप उन्हें इग्नोर करने लगते हैं। ऐसी smartness किस काम की जो आपको एक बोरिंग पर्सनैलिटी बना दे या आपकी लाइफ से इंजॉयमेंट ही ख़त्म कर दे। लेकिन अच्छे सेंस ऑफ ह्यूमर वाले लोग दूसरों का मजाक बना के माहौल को अच्छा करने की कोशिश कभी नहीं करते, बल्कि smart लोगों का सेंस ऑफ ह्यूमर कभी किसी को हर्ट ही नहीं कर सकता। और दूसरी बात ये भी है कि दूसरों को खुश करने के लिए आपके अंदर खुश रहने की फीलिंग होनी भी चाहिए और रेगुलर प्रैक्टिस हमें अच्छा सेंस ऑफ ह्यूमर सीखने में हेल्प करती है। आप जैसे भी हैं बहुत बढ़िया हैं, लेकिन जैसा कि मैंने पहले भी कहा, सेल्फ अवेयर होना हर एक के लिए ज़रूरी है। अगर आपको लगता है कि आप खुद में कुछ चेंजेस लाना चाहते हैं, खुद को थोड़ा सा और smart बनाना चाहते हैं, तो आप इन पॉइंट्स पे काम कर सकते हैं। मैं भी डे बाय डे खुद को इम्प्रूव करने की कोशिश में लगी रहती हूँ। जो कुछ एक्सपीरियंस करती हूँ वो आपके साथ शेयर करती हूँ। तो चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and stay healthy.